तो दोस्तों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। देखिए सो jssc नियोजन नीति फैसला आज जो है आप लोग का दोपहर 12 बजे से लेकर के 1 बजे तक के बीच में आप लोग का जो है यह फैसला आ जाएगी। जब भी आप लोग का देखिए फैसला आएगी, लेकिन आज आ जाएगी, तो अपडेट रहने के लिए जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि आप लोग को यह फैसला जैसे ही आता है आपको जो है अपडेट किया जाएगा। ठीक है, देखिए यह जो फैसला आप लोग का आएगी दोस्तों, jssc की सभी वैकेंसियाँ जो अभी आप लोग का देखिए एग्जाम चल रही हो या देखिए एग्जाम होने वाला हो या फिर देखिए फॉर्म भरा रहा हो, तो क्या प्रभाव पड़ेगा इन सभी वैकेंसियों पर, पूरा डिटेल में दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर देखिए हम आपको बताएंगे। आप जान रहे हैं कि दोस्तों ये जो नीति है jssc की नियुक्ति के लिए झारखंड से मैट्रिक तथा इंटर पास जरूरी है। इस आधार पर जो है सभी वैकेंसियाँ देखिए निकाला गया है jssc की। ठीक है, और इसी आधार पर जो है आप लोग फॉर्म भर रहे हैं, एग्जाम आप लोग का देखिए हो रहा है और इसी के आधार को लेकर के कोर्ट में जो है केस किया गया है। ठीक है, रमेश हांसदा आप लोग जान रहे हैं, रमेश हांसदा द्वारा केस किया गया है और भी रमेश हांसदा तथा अन्य द्वारा जो है केस किया गया है। उसी, उसी का देखिए रिजल्ट जो है आज आप लोग का आने वाली है। अगर कोर्ट, अगर यदि कोर्ट में विपरीत परिणाम आती है, सरकार के विरुद्ध अगर यदि परिणाम आती है, जो कि ज़्यादा चांस है आने का, लास्ट जो है 2 से 3 सुनवाई के आधार पर जो है हो सकता है सरकार के विपरीत, विपरीत जो है सुनवाई हो। ठीक है, और अगर यदि आती है तो दोस्तों ऐसे में क्या होगा कि सारी वैकेंसियाँ देखिए आप लोग का जो है कैंसिल हो जाएगी। वैकेंसी जो है बचाने का दोस्तों एक ही मतलब उपाय है सरकार को, सर, हो सकता है जो है सरकार डबल बेंच सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई को जो है चैलेंज करे और इधर जो है सभी नियुक्ति शुरू कर दे और कंप्लीट भी कर दे, जब तक मतलब ये यहाँ पर डबल बेंच में मतलब अपील करेगा उसी सम, उसी दौरान जो है सभी मतलब कंप्लीट कर दे और तभी जो है नियुक्ति मतलब हो पाएगी। ठीक है, कंप्लीट अगर यदि कर देती है सरकार तो, और नहीं तो दोस्तों सारी वैकेंसी आप लोगों का कैंसिल हो जाएगी, फिर से देखिए आप लोगों को जो है फॉर्म भरना पड़ेगा। हालांकि दोस्तों डबल बेंच में देखिए सरकार जो है सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई को डबल बेंच में चैलेंज क्यों करेगा, क्योंकि दोस्तों ये देखिए सरकार का अधिकार है कि मतलब वो जो है राज्य में ऐसे ऐसे नियुक्ति मतलब बनाए और नियुक्ति करे, और कोर्ट भी जो है इस पर मतलब दाखिल नहीं, मतलब दाखिला जो है नहीं कर सकता है, फैसला जो है नहीं सुना सकता है। इसी आधार पर जो है सरकार जो है डबल बेंच में भी मतलब अपना जो है सुनवाई को चैलेंज कर सकती है। ठीक है, चलिए पूरा डिटेल में आपको यहाँ पर देखिए, हालांकि न्यूज़ हम बताएंगे आपको। जैसे कि आप देख रहे हैं, नियुक्ति में राज्य के संस्थान से 10वीं और 12वीं की अनिवार्यता पर फैसला जो है आज होगी। ठीक है, देखिए jssc की संशोधित नियुक्ति नियमावली के मामले में झारखंड हाईकोर्ट शुक्रवार को अपना फैसला सुनाएगा। इसके तहत राज्य के संस्थान से 10वीं और 12वीं की परीक्षा अनिवार्य कर दी गई है। इसके खिलाफ हाईकोर्ट में रमेश हांसदा सहित अन्य की ओर से याचिका दाखिल की गई है। 7 सितंबर को सभी पक्षों की ओर से बहस पूरी होने के बाद अदालत ने जो है अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था।
इस दौरान जो है कहना था कि jssc नियुक्ति नियमावली में संशोधित, ठीक है, संशोधन क्षेत्रीय भाषा के आधार पर किया गया है ताकि यहाँ के रीति रिवाज और संस्कृति के बारे में जानकारी हो सके। ठीक है, आगे देखिए तो यहाँ पर बताया गया कि राज्य सरकार को नियुक्ति के लिए ऐसे नीति बनाने का अधिकार है, ऐसे में प्रार्थी अथवा अन्य अन्य की आपत्ति पर अदालत फैसला नहीं ले सकती है। देखिए यहाँ पर जो है साफ-साफ लिखा हुआ है और सही भी है दोस्तों। ठीक है, याचिका के आधार पर मतलब ये, ये बात सही भी है कि मतलब अदालत जो है इस पर फैसला नहीं ले सकती है। ठीक है, याचिका के आधार पर सरकार के निर्णय में हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता है। देखिए यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है, जबकि प्रार्थी देखिए जब, जबकि प्रार्थी वरीय अधिवक्ता अजीत कुमार, अपराजित भारद्वाज और कुशल कुमार का कहना था कि राज्य राज्य सरकार की ओर से जो है नियुक्ति के लिए दसवीं बारहवीं परीक्षा राज्य के संस्थान से पास करने की शर्तें लगाना पूरी तरह असंवैधानिक है, क्योंकि राज्य के कोई कई मूलवासी ऐसे हैं जो राज्य से बाहर रहते हैं, उनके बच्चों ने राज्य से राज्य के बाहर से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पास की है। ऐसे में मूल मूलवासी होने के बाद भी उन्हें जो है चयन प्रक्रिया से बाहर करना गलत है। यह देखिए संविधान के अनुच्छेद चौदह और सोलह का जो है उल्लंघन है, जो किसी प्रकार के जो है भेदभाव का अवधारणा नहीं रखता है। यह यह भी कहा गया कि भाषा के पेपर क्षेत्रीय भाषा को शामिल करने से उन्हें कोई आपत्ति नहीं है। राज्य के अधिक अधिक संख्या लोग लोगों द्वारा जो है बोली जाने वाली हिंदी और अंग्रेजी को भाषा पेपर दो से बाहर कर देना पूरी तरह से गलत है। तो दोस्तों ये था पूरा आप लोगों का न्यूज़ जो कि हम आपको बता चुके हैं। देखिए क्या आती है अपडेट, आपको जरूर अपडेट किया जाएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। धन्यवाद।